अरे ये रहा लिटल सिंगम दोस्तों मैं तुम लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ लास्ट अंगिल लोगों ने मुझे बहुत बुरा मारा था और पकड़ पकड़ के सूता था काल के साथ में आज इनसे मेरे को बदला लेना है और इनसे बदला लेने का आज टाइम बहुत अच्छा है क्योंकि ये लगता है ये लोग कहीं घुमने जा रहे हैं काश मेरे पास उस समय इतनी ताकत होती कि मैं इन लिडल सिंगम को मार पाती मगर अभी शिंशैन भी बहुत जादा पावरफुल हो चुका है हम इनसे लड़ तो सकते हैं बट ऐसा करती हूं मैं आप छुपके बैड़ जाती हूं इंतिजार करती हूं कि कैसे लिडल सिंगम शिंशैन को छोड़ जा को निकालने वाली यह तो इस बात का ध्यान रखना ठीक है न चल्चैन मैं जाता हूं डूटी पर अले लीडल जिंगम भईया ब्रेस मुझे भी आपके साथ में ले चलो और देखने के लिए जिद करेगा अले लीटल जिंका भाइया प्लीज मेरे को भी ले चलो मुझे भी आपके सामने जाना है प्लीज आपके साथ जाना है और इसको पता नहीं है मैं अभी अभी काल के अड़े पे जाऊंगा और काल से लड़ाई करके सारा का सारा समान लूट के लाऊंगा याद है ना आपको कल उसने मेरा बैंक लूट लिया था शिंचैन मेरे पासे मता पासे मता चलो तो गैस कैसे भी करके कि SANCHAN को तुम है नहीं छोड़ से कि को को फोन कर देता हूं कि SHINCHAN BEGAL को नहीं को जल्दी से ले बाहर से वह मेरा पीछा कर रहा है ठीक है न जल्दी सब्सक्राइब करें तो अराम से उड़कर के जा सकते हैं यह पहुंचने वाले बस थोड़ी सी देर चिंता नहीं है काल का फामाउस है उस फामाउस पर बहुत खतरनाक खतरनाक चीज़े हैं और एक गंस भी रखता है आपको पता नहीं क्या तो आज हम काल के अटेक करके सारी छीन लेंगे लेट्स तो भाई जल्दी से कंल के अट्डे फे चलते है और उस काल का अट्डर जंगल के ऐसा करता हूं कि हमें जल्दी से घर के अंदर इसको लेकर जाना पड़ेगा अरे यह कौन आगया लगता है ग्रैनी की टीम से दिखता है वे गाड़ी चौले हमारे कुछ टकर दे के जा रहे हैं चला गया देखता है चलो तो गाइस चल दी फजली गर के अनदर तो गाइस इस बहुत अच्छा मौका है सिंचैन को किड्नैप करने का की को उसको तो अपन अराम से लड़ लेंगे मगर बस इसका ध्यान रखना होगा कि की को की टीम ना जाए भाई शिवा की अगर टीम आ गई तो बहुत बड़े पंगे हो सकते हैं चलो तो गाइस अभी जल्दी से चलता ह है यहां पर देखता शिंचैन खापे हैं शिंचैन तो घर के अंदर है चलो तो एक बार घर के अंदर फिर से जाकर देखता है और यह लड़ाई करने के लिए तयार हो जाती हूं बश्या ना अब यार यह इतनी सी देर में खाँ चले गया शिंचन लगता है मुझे उपर जाके देखना पड़ेगा जैसे ही शिंचन आयगा गेट पर खर दूगी यहीं ठुप जाती हुआ आप जानती हैं यह वाला घर काल का है और इसके घर पे काफी जादा सोना पैसे चुपे रहते हैं क्योंकि काल किटनैपिंग बहुत जादा करता है तो इसका मतलब पॉसिबिलिटी है कि आज हम इसके सारे पैसे चुरा करके इनको घर लेकर चलें चलो मैं गाड़े को जल्दी से यहां पे पाक करके निकलता हूँ और देखता हूँ कि आखीर इसक्ता है काशे पैसे चुरा सकते हैं हे काल हमला करते हैं सीधा ठीक है काल काँपे है तू sounds यह पर तो नहीं है आसपास चारो तरफ देख लो काल तो नहीं है आसपास हे काल गाइस लगता है यहाँ पर आसपास में काल नहीं है मुझे और पूरे घर पर जाके देखना पड़ेगा ओए काल के बच्चे हैं कहाँ पे है तू एक बार अपने शकल तू दिखा गाइस यह क्या हो रहा है यह तनी धुआ कैसे हो गई लगता है गाइस कहाल को पता पड़ेगा दिखता है वहाँ पेश इंशैन को गिटनाप करने गई है और यह यहाँ पे हमारे पैसल उठने आए था हमने यह जाल पहले से ही बिच्छा रखा था जैसे ही लिटल जिंगा माएगा इसको पकड़ के सारे के सारे मारेंगे यह पारागी चाकर के जरह उठके तो दिखा अच्छा उठेगा ले तो फिर एक और लाथ खा अब जरह उठके तो दिखा अगर उठा तो एक और मारूगा यह उठा और यह पड़ी चाकर के चलो तो गाईस बहुत अच्छा किया उठे साल अभी भी नहीं मान रहा क्या वैसे तिरको पता नहीं है लिडल सिंगा अबे तिरको बिल्कुल भी नहीं पता वहाँ पे ग्रैनी शिंचैन को किड्नैप कर रही है कीको को मार करके और मैं तिरको यहाँ पे मार रहा हूँ अरे आज तो वही आज हमारा दिन है इसको बिल्कुल भी नहीं पता कि मैं तो बस पिटने का नाटक कर रहा था ताकि इसके सारे के सारे राज खुलवा सकूँ अब जल्दी से कीको को फोन करता हूं हेलो हेलो कीको अरे यार कीको का तो फोन ही नहीं लगा रहा लगता है गाइस ग्रैनी ने कीको को मार दिया दिख हेलो हेलो हाँ कीको अरे कीको जल्दी घर पे आजा बंगे हो चुके ग्रैनी पीटर ने आ चुकी है मारो मारो सबसे पहले तो इस काल को मारो यह पड़ी एक और लाज खिचा करके बहुत बढ़ी हा क्या ही खिचा के मारा लगता है फुटबॉल खेल रहा हूं काल के शरीर के स शिंशान सुन तो अभी किड्नाप थोड़ी हुआ है वहां असपास में ग्रैनी है छुपए रहना ठीक है अले हां लेडल सिंगह भया चिंता मत करो मैं चुपावाँ और मैं खही नहीं जाने वाला और ग्रैनी से तो लड़ाई मैं कर लूँगा चिंता मत करो आपे पागल आफ़े तो इसकी मज़े अब तो एक और मारेंगे अब तो मैरा जाजू दूसरा करेगा इसको ब्लास्ट करके इसका खेल कहते हो मैं यह लगा लगा करके खेल खतम अल्राइध गाइस तो अब चलते हैं जल्दी से इसका तो के फिनिश हो चुका सारा का सारा माल लूट लेते हैं और उसके बाद में चलते हैं लिडल सिंगम के पास में एक सेकेंड मेरे को बोली कौन चला रहा है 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 यह काल का एकदम रास्ता खाली है तुम यहां पर से सारा समान लूट लो ठीक है चलो तो गाइश अब जल्दी से चलना पड़ेगा जल् दर के आसपास में बड़े बड़े डंडे किसी ने लगा दी है लगता है गाई जी ग्रैनी ने लगायोंगे पका हमें किड्नैप करने के लिए मगर चिंता मत करो हमारे पास एक तरीका है और उस तरीके से हम ग्रैनी को आसानी से फसा सकते हैं दिखाओं अरे अब भी चलो मुझे पीट ने आ गया और अभी तक तो शिंचैन में नहीं मिला अब तो भाईया मेरी जान बहुत ज्यादा कत्रे में हैं अब क्या करूं मैं सोच्रियों भाग जाती हूं और हाँ मेरे लिए भाग नहीं सही रहेगा मगर अभी लिटल सिंगम को पता नहीं कि मैं खापे ह है वो मेरे को कभी भी देखके यहां से किड्नैप करके लेके जा सकती है अब मैं क्या करूं मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा अरे मुझे शिंचैन की यहीं आसपास में आवाज आ रही है मगर चाला शिंचैन दिखनी रहा है खापे शिंचैन अरे यहां पर छुपने की आसपास में तो जगह ही नहीं है खापे गया शिंचैन और लिटल सिंगम मुझे पीटने को आ रहा है ए बगवान मुझे भी कोई बचाओ अरे दोस्तों ग्रैनी की मुझे यहां आसपास से आवाज आ रही है मगर है खाँ यह नहीं पता सबसे पहले लिटल सिंगम को डूं करनता हूं और कीको से पता लगाता हूं है कीको लगता है कीको कहां पे गया लगता है कीको तो यहां असपास नहीं है लगता है ग्रैनी ने उसको मार दिया दिखता है अभी भी कीको अरे लगता है कीको यार यहां पे तो कीको दिखी नहीं रहा मुझे एक सेकिंड यह कौन है यह तो ग्रैनी है पीटो सालेगों यही तो है जो हमारे लिटल जिंगम को किड्नाप करने आई थी ओ भाई साब अब देखना क्यासे दूस आके और यह पड़ी किचा करके ओर यहे है क्या खटनाक अमारा मैंने और यह रहां शिंचान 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 सिंचान इंसाihat decidakon दा ने निकल जाए पीटर रहो दमादम दमादम रुकना नहीं है पीटर रहो ओल राइट लगता है सोगे उठेगी मुट के मारेगी हैं उठकर के मारेगी मुझे ओल राइट गाइस तो इसको तो उठाके फेक दिया है अब चलो शिंचैन को जल्दी से लेकर चलते हैं डॉक्टर के क्योंकि अगर उसके कुछ हो गया तो भाई प्राब्लम हो जाएगी अरे लगता है शिंचैन के कुछ नहीं हुआ एक कीको को लेकर जाना है भईया खीको अरे लिट्ल सिंगा भईया कीको को जल्दी से डूंडू कीको भईया को ग्रानी ने बहुत बुरा तरीके से मारा है पकड़ो उसको जल्दी से बचाओ डॉक्टर के लेके चलने अरे हाँ हाँ जा रहा हूं जा रहा हूं बस चिंता में तर्ड डूंड रहा हूं की को को गाइस मुझे लगता है कि की को को ग्रैनी ने अंदर ही मारा होगा हो सकता है उसकी जान बहुत ज़्यादा टेंशन में आ आ चुका है डॉक्टर का घर चल की को डॉक्टर के चलना है अपन को तब तक के लिए बाइबाइब